इधर वीडियो रैंक नहीं हो रही तो दिल दुखा है और सामने वाले की वीडियो अप्लोड करते ही रैंक हो चुका है दोस्तों आज हम करेंगे एक और नया एक्सपरिमेंट और कुछ नया ट्राय करेंगे SEO for YouTube में ताकि हमारी वीडियो भी रैंक हो जाए तो चलिए शुरू करते हैं आज के एक्सपरिमेंट में हम ये करेंगे कि हम दो वीडियो को अप्लोड करेंगे एक वीडियो को हम पोट्रेट मोड में अप्लोड करेंगे और दूसरी वीडियो को हम लैंड्सकेप मोड में अप्लोड करेंगे और फिर हम देखेंगे कि कौन सी वीडियो रांक कर जाती है क्या इन दोनों मोड्स में से कोई एक मोड है जिस वज़े से वीडियो रांक हो जाती है इस बारे में और कुछ समझेंगे और और कुछ नया सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं SEO for YouTube और समझते हैं YouTube Tips in Hindi इस छोटे से इंट्रो के बाद हर बार की तरह हमने दो वीडियो को अपलोड की आप देख सकते हो वीडियो वान वीडियो टू दोनों ही वीडियो की लेंज सेम है दोनों ही वीडियो पर जीरो व्यूज है दोनों ही वीडियो का टाइटल दिस्क्रिप्शन और टाइग सेम है अब मैं आपको वीडियो वन के एडिट पर क्लिक करके उसका डिस्क्रिप्शन और टाइग दिखा देता हू। तो आप यहाँ पर देख सकते हो fun with Sagar Gen ही उसका दिस्क्रिप्शन और टाइग है इस तरह बैक पे क्लिक कर रहा हूँ वीडियो 2 के एडिट पे क्लिक कर रहा हूँ इसका जो description और tag है वो भी fun with सागर जैन है अब मैं बैक पे क्लिक कर लेता हूँ तो अब वीडियो 1 और वीडियो 2 में difference यह है कि वीडियो 1 को हमने portrait mode में record किया हुआ है याने हमने phone को vertically place करके record किया हुआ है और 9-16 के format में save करके उसे upload किया है उसी तरह वीडियो 2 को हमने horizontally place करके record किया हुआ है phone को याने कि हमने 16-9 के format में उसे save करके upload किया है अब मैं आपको वीडियो 1 के edit पे click करके आपको दिखा देता हूँ के vertical mode में दिखता कैसा है वीडियो तो ये मैंने audio पर क्लिक कर लिया है तो आप यहाँ पर देख सकते हो vertical mode में कुछ इस तरीके से video आपकी display होती है laptop पर और अब मैं back पे क्लिक कर लेता हूँ और video 2 के edit पे क्लिक कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ horizontal mode में कैसे दिखते है video ये मैंने audio पर क्लिक कर लिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये 16 is to 9 के format में save करके upload किया हूँ है याने ये horizontal video है ये landscape mode कहते है इसे अब मैं back पे क्लिक कर रहा हूँ याने video 1 जो है वो portrait mode में upload की हूई है और video 2 जो है वो landscape mode में upload की हूई है अब देखते है YouTube algorithm किसे support करता है portrait mode को support करता है या landscape mode को support करता है याने video 1 rank कर जाती है या video 2 rank कर जाती है इस बारे में experiment करते है तो यहाँ मैंने type कर लिए fun with चाह कर जाए अब देखते है कौनसी video rank कर जाती है तो आप देख सकते हो video 1 rank कर गई video 1 portrait mode में record की भी video थी और video 2 horizontal mode में record की भी video थी याने portrait mode को जादा prefer करता है YouTube algorithm अगर आप अपनी videos को portrait mode में record करोगे और upload करोगे याने 9 to 16 के format में edit करके उसे upload करोगे तो definitely वो वाली video rank कर जाएगी ये चीजे मुझे भी नहीं पताती आज experiment करके खुद मुझे समझाया के portrait mode को जादा support करता है YouTube algorithm अब ये क्यों support करता है इस बारे में अगर आपको कोई clue है तो प्लीज मुझे comment करके बताएए फिलाल हमारे experiment का conclusion ये है कि YouTube algorithm पोट्रेट मोड वाली video को जादा support करता है और उसे rank करवाता है माना कि हमारे viewers कम है पर हर एक viewer में दम है तो वीडियो को like करना हमारे channel को subscribe करना हमने इन सारी वीडियो को एक playlist में डाल दिया है उसकी link मैंने description में दे दिये आप वहाँ जागर कहीं सारे और वीडियोस देख सकते हो और रोज कुछ नया सीख सकते हो अगर आपको हमसे कोई experiment करवाना है तो please comment करिए हम उनको लेकर भी experiments कर सकते है और रोज कुछ नया सीख सकते है लेकिन हार मत मानेगा एक दिन जरूर अमारी वीडियो रायन कोगी थांक यू फो वाचिं दिस वीडियो